आज हम बनाने जा रहे हैं मोबाइल के खाली डब्बों से कुछ क्राफ्ट के और कुछ अच्छे जो हमारे काम आने वाले हैं, ऐसे कुछ बनाएंगे हम। तो मैं यहाँ पे इस मोबाइल के जो डब्बा है इसके ऊपर का हिस्सा, उसके ये एक पीस को काट के अलग कर दूँगी। तो देखिए इसे मैं पत्ती से काट रही हूँ, आप चाहें तो कैंची से भी काट सकते हैं। तो इसके काटने के बाद ये हमारा बन जाएगा अच्छे से एक, ये देखिए इस तरह से हम इसके डिब्बे बनाएंगे। और ये हमें चार पीस में चाहिए। तो यहाँ पे इसके चारों तीनों साइड में, एक साइड हमने काट के अलग कर दिया है, तीनों साइड में ये पेपर का इसका जो है इसे मैं इसमें चिपका दूंगी। तो यहाँ पे मैं फेविकोल का यूज कर रही हूँ। ये देखिए तीनों साइड में मैं इसे चिपका चुकी हूँ। ऊपर के साइड हम इसे ऐसे ही रहने देंगे। तो इसी तरह से हमें, मुझे चाहिए तीन और डब्बे, तो मैं यहाँ पे तीनों को बना चुकी हूँ। उसके बाद हम लेंगे एक कार्डबोर्ड, तो इसे इसके साइज़ के हम काट लेंगे। तो यहाँ पे मैं दो आ, मोबाइल के डिब्बे जो है उसे मैं दो बॉक्स यहाँ पे रख रही हूँ और दोनों दोनों बॉक्स के साइज़ के ये कार्डबोर्ड यहाँ पे रखूँगी। उसके बाद जो एक्स्ट्रा है उसे काट के अलग कर देना है। और यहाँ पे इसके एक साइड में मैं गिफ्ट पेपर को चिपका दूँगी और दूसरे साइड ऐसे ही रखूँगी। और इसे करने के बाद ये देखिए मैं यहाँ पे दो मोबाइल के डिब्बों को इस तरह से रखूँगी। तो सबसे पहले इसके नीचे का जो हिस्सा है उसे हम निकाल देंगे और इस तरह से रख के इसे मैं फेविकोल से चिपका दूँगी। और इसके ऊपर में हम दो डिब्बे रखेंगे, जिसके ऊपर भी मैं भी मैंने ये जो पेपर है उसे मैं चिपका दी हूँ, क्योंकि ये ऊपर से दिखेगा इसीलिए। और नीचे में कुछ इस तरह से हम इसे रख के इसके चारों की साइड फेविकोल से हम इसे चिपका देंगे। फेविकोल आप पहले भी डाल सकते हैं इसमें, और ये थोड़ा सूखने में टाइम लगता है, बस तो सूखने के बाद ये बहुत ही अच्छे से चिपक जाता है। नीचे के जो बॉक्स है इसमें हम इसके एक साइड के बीचों बीच में दो निशान लगा देंगे और उसमें छेद कर देंगे। और अगर आप चाहें तो यहाँ पे किसी पिन का भी यूज कर सकते हैं कुछ भी। तो यहाँ पे मैं दो छेद कर रही हूँ। और जो बॉटल आते हैं, बॉटल के जो प्लास्टिक रहते हैं, उससे मैं यहाँ पे एक गांठ लगा दूँगी ताकि इसे निकालने में और खींचने में, बंद करने में ये आसानी से हो जाए।
और गांठ लगाने के बाद ये गांठ निकलेगा भी नहीं। और ये देखिए ऊपर से जैसे बाहर से खींचने पर ये अच्छे से निकल जाता है। चारों बॉक्स में मैं बॉटल लगाने के जो पाइप होते हैं उन्हीं का यूज करूँगी। तो देखिए चारों में मैं इस तरह से लगा चुकी हूँ। तो अभी हमारा ये दो डिब्बे सूख चुके हैं, तो इसमें अंदर डाल के मैं दिखाती हूँ अभी। ये देखिए कितने आसानी से ये ऊपर नीचे हो रहा है बहुत ही अच्छे से। और दो बॉक्स मैं यहाँ पे और बना चुकी हूँ, सेम उसी तरह से बनाना है जिस तरह से नीचे के हम बनाए थे, तो उसे हमें उसके ऊपर में रखूँगी। तो एक साइड हमने पेपर, इसके ऊपर में जो पेपर है उसे चिपकाए थे, दूसरे साइड हमने ऐसे ही रखे हैं, तो दूसरे साइड हम फेविकोल लगा देंगे और उन डिब्बों के ऊपर में रख देंगे। और यहाँ पे मैं एक बॉक्स के दो पार्ट करने वाली हूँ, तो यहाँ पे हम किसी भी एक पुट्ठे को लेंगे और उसके ऊपर में गिफ्ट पेपर चिपका देंगे और बीच में उसे ग्लू से हम यहाँ पे चिपका देंगे। तो ये दो टू पार्ट्स में हो जाएगा हमारा। तो देखिए चारों में मैंने यहाँ पे अच्छे से बना लिया है। और बनाने के बाद यहाँ पे हम इसमें पेन भी रख सकते हैं, या आप सिलाई करते हैं तो अपना सिलाई का सारा सामान भी इसमें रख सकते हैं। तो यहाँ पे मेरा बच्चा जो है वो इसमें मैं अपना सामान रखूँगा बोल के ये अपना अपना सारा पेन जो है उसके जो इरेजर है यहाँ वहाँ पड़े रहते हैं, वो सारे सामान इसमें हम उसके सारे सामान जितने भी स्कूल के सामान होते हैं वो सब कुछ हम इसमें रख देंगे। तो देखिए ऊपर के दोनों बॉक्स में एक ब्लैक कलर का पेन है और एक ब्लू कलर का पेन हमने रख दिया है। और यहाँ पे जो इरेजर आते हैं और दूसरे दूसरे शेप में आते हैं उसको हम एक साइड में इरेजर को रख रहे हैं, दूसरे साइड में आप किसी भी सामान को रख सकते हैं। तो एक में हमने जितने भी उसके कलर पेंसिल थे उन सबको रख दिया है। तो ये बहुत ही अच्छे से हो गए हैं और अभी हम इन्हें रात भर छोड़ देंगे तो ये अच्छे से सूख जाएंगे और अच्छे से चिपक जाएंगे। जो हमारा ग्लू है वो अच्छे से सूख भी जाएगा। तो देखिए चारों में हमने बहुत ही अच्छे से सामान रख दिया है इनमें। और आप इसे किसी भी टेबल पर जहाँ पे बच्चे पढ़ाई करते हैं वहाँ पे रख सकते हैं, तो ये आसानी से निकल भी जाएगा सारा सामान उनका। और यहाँ पे मैं एक और बॉक्स लेना चाह रही हूँ, तो यहाँ पे इसे हम एक और हम इस तरह से क्राफ्ट बनाएंगे। तो इसके बीचों बीच में हम इसे काट लेंगे। तो देखिए मैंने ऊपर के और नीचे के दोनों डब्बों को काट के उसके ऊपर के साइड में एक पुट्ठे से जिस तरह से पहले हमने बनाए थे उसी तरह से पुट्ठे के ऊपर में हमने गिफ्ट पेपर चिपका दिया है और इस तरह से बना लिए हैं। तब इसके ऊपर में हम लगाएंगे ग्लू और उसके बाद उस पेपर को हम डाल देंगे। और उसके बाद फिर एक जो ऊपर का पुट्ठा है उस मोबाइल का डिब्बा के हिस्सा है उसे हम रख देंगे और उसके ऊपर में फिर से एक इस तरह से पुट्ठे को हम रख देंगे।
और ये नीचे के जो बॉक्स बनेंगे इसमें सेम हम इस तरह से दो छेद करेंगे और उसमें पाइप को हम डालेंगे और पाइप को इसमें हम दोनों में लगा लेंगे और इसमें गांठ लगा कर उसे खींच देंगे तो ये गांठ जो है ये निकलता भी नहीं है। सेम हमने जैसे पहले वाले में बनाए थे उसी तरह से इसी में भी बनाना है। और जो एक्स्ट्रा है उसे काट के अलग कर देना है। ये देखिए ये हमारा बन गया है बॉक्स। तो अभी हमें जितना बनाना था उतना हमने यहाँ पे पाँच मोबाइल के डिब्बों से मैं यहाँ पे बना चुकी हूँ। तो अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।